नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। 11 मार्च 2021 महाशिवरात्रि, नंदी जी के कान में बोल दें यह एक मंत्र, 24 घंटे के अंदर होगी सभी इच्छा पूरी। जी हाँ दोस्तों, देखिए शिव मंदिर के सामने आपने देखा होगा ठीक नंदी जी महाराज बैठे रहते हैं शिवालय में। कहाँ रहते हैं? भगवान शिव के ठीक सामने बैठे रहते हैं। अब नंदी जी महाराज भगवान शिव के वाहन हैं और भगवान शिव जी के परम भक्त भी हैं और उनके कान में हर कोई अपनी मन्नत कहते हुए आपने देखा होगा, यानी कुछ ना कुछ कहते हुए देखा होगा। तो ये जो मन्नत है, क्या कहना चाहिए आपको, वो कौन से शब्द हैं जो आपको कान में, नंदी जी के कान में कहना चाहिए और आपने कहते हुए देखा भी होगा बहुत से लोगों को। तो सबसे पहली बात तो जो भी व्यक्ति नंदी जी के कान में जो अपनी मन्नत कहता है उनको विश्वास होना चाहिए। सबसे बड़ी बात तो विश्वास है। अगर आपको विश्वास ना हो तो फिर आप ना कहें, विश्वास हो तभी कहें, क्योंकि दिल से मांगी गई वस्तु, दिल से मांगी गई मुरादें यदि आप दिल से मांगते हैं तो मन की मुरादें जरूर पूरी होती है और भगवान शिव शंभु आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी करते हैं। नंदी के कान में कही गई बात, उनकी बात चूंकि भगवान शिव तक जरूर पहुंचती है और वह भी पूरी भी होती है। आप जिस भाव से नंदी को कहेंगे उसी भाव से नंदी जी शिव जी, शिव जी तक पहुंचा देते हैं आपकी मन्नत को। जी हाँ दोस्तों, आप कहेंगे कि भगवान शिव सब साक्षात बैठे हुए हैं तो फिर नंदी जी के माध्यम से क्यों देखिए? तो देखिए दोस्तों, सीधी सी बात है, आप जब भी शिव जी से आप कुछ ना कुछ मांगते हैं तो ठीक उनके पहले सामने नंदी जी को कुछ ना कुछ आप कहिए, क्योंकि इसके पीछे एक रहस्य छिपा हुआ है। नंदी जी महाराज भगवान शिव जी के प्रमुख गणों में से एक हैं और कहा जाता है कि नंदी जी पूर्व जन्म में शिलाद ऋषि थे, जिन्होंने हजारों वर्ष तक तपस्या करके भगवान शिव शंभू जी को प्रसन्न किया और उनसे यह वरदान मांगा कि हे प्रभु, हे शिव शंभू, सदैव आप हमारे साथ रहिएगा। जी हाँ दोस्तों, और उन्होंने वरदान में यह दिया भी शिव शंभू जी ने कि सदैव उनके साथ रहेंगे। अब शिलाद ऋषि की तपस्या से प्रसन्न होकर उन्हें अपने वाहन के रूप में सदा सर्वदा अपने पास रखने का वचन दिया। तभी से वो नंदी के रूप में शिव जी के साथ रहते हैं और शिव पुराण के अनुसार भगवान शिव और सदैव तपस्या में लीन रहते हैं, बंद आंखों से भी संपूर्ण जगत के संचालन में सहयोग करते हैं। लेकिन जो नंदी महाराज हैं वो चैतन्य ताकती भी हैं, खुली आंखों और कान से हर एक पल हर एक बात को यानी भांप लेते हैं। और पुराणों के अनुसार भगवान शिव जी की तपस्या में किसी प्रकार की कोई विघ्न ना पड़े, इसलिए नंदी जी महाराज चैतन्य अवस्था में उनके तत्, यानी तपो स्थिति के बाहर रहते हैं, जो तपोस्थल है उनके बाहर बैठे रहते हैं।
ताकि जो कोई भी भक्त भगवान शिव के पास अपनी समस्या को लेकर आता है तो नंदी जी उन्हें वहीं रोक लेते हैं और किसी को बाहर यानी किसी बाहर के व्यक्ति को शिव जी की तपस्या में विघ्न ना पड़े, इसलिए भक्त अपनी बात नंदी जी के कान में कहते हैं। अब नंदी जी के कान में क्या कहना है आपको, ताकि आपकी सारी मनोकामनाएं 24 घंटे के अंदर पूरी हो। दोस्तों, अगर आप अपनी सारी दिल की इच्छाएं कहना चाहते हैं, आज चाहे आपको नौकरी की इच्छा हो, आपके व्यवसाय की इच्छा हो या किसी प्रकार की कोई इच्छा हो, तो आप इस दिन नंदी जी के कान में ओम नमः शिवाय हर हर महादेव इस मंत्र को बोल दे। क्या बोलना है आज नंदी जी के महाराज के कान में? ओम नमः शिवाय मंत्र का और हर हर महादेव मंत्र का आप नंदी जी के दाहिने कान में बोल देना। जी हाँ दोस्तों, दाहिने कान में नंदी जी के कान में आपको दाहिने कान में बोलना, ध्यान रखिएगा। ओम नमः शिवाय हर हर महादेव, बस ये मंत्र बोल दे, फिर देखिए कैसे चमत्कार होता है। 24 घंटे के अंदर आपकी सारी मनोकामनाएं भोलेनाथ शिव शंभु जरूर पूरी करेंगे और आपकी सारी दिल की इच्छाएं पूरी होंगी। जीवन में सुख शांति वैभव धन संपत्ति सब कुछ आएगा। हर कष्ट मिटा देंगे, हर कष्ट हर लेंगे और खूब सारा धन संपत्ति आएगा। तो वो तो दोस्तों जोर से बोलिए हर हर महादेव।